गुड मॉर्निंग एवरीवन बच्चों, आज हम अभ्यास सागर में पाठ तेरह का नौवां प्रश्न करेंगे। प्रश्न है, नीचे दिए गए वाक्यों को उचित मुहावरों द्वारा पूरा कीजिए। आपको हेल्प बॉक्स दिया गया है, उसमें आपको मुहावरे दिए गए हैं। नीचे कुछ वाक्य हैं, उन वाक्यों को आपने मुहावरों की सहायता से पूरा करना है। जैसे, इन चूहों ने तो मुहावरा आएगा इसमें नाक में दम कर दिया है। दूसरा है, पार्क की सफ़ाई करने में सभी बच्चे एक दूसरे का हाथ बटाने लगे। तीसरा है, अपने लिए नए कपड़े और खिलौने देखकर कविता के मन में लड्डू फूटने लगे। चौथा वाक्य है, जब मोना को बहादुरी का पुरस्कार मिला तो उसकी माँ ने घी के दिए जलाए। पांचवा है, सबकी आँखों में धूल झोंक कर चोर सामान लेकर भाग गया। प्रश्न नंबर दस है, उचित विराम चिन्ह लगाइए। आपको कुछ वाक्य दिए गए हैं, उसमें उचित स्थान पर आपने उचित विराम चिन्ह का प्रयोग करना है। पहला, सोनिया, दीपा और रेशमा पार्क में खेल रही थी। जहाँ पर दो या दो से अधिक नाम आ जाए तो वहाँ पर अल्प विराम का प्रयोग होगा। सोनिया और दीपा के बीच में अल्प विराम और अंत में पूर्ण विराम। साधारण वाक्य है तो पूर्ण विराम। दूसरा वाक्य है, माँ ने पूछा अल्प विराम अनवर कहाँ रहता है? प्रश्नवाचक चिन्ह। और जब किसी की बात को ज्यों का त्यों कहते हैं तो उसे इन्वर्टेड कॉमास में लिखते हैं, अर्थात उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है वहाँ पर। तीसरा वाक्य है, वाह तुमने तो बहुत अच्छी चित्रकारी की है। वाह के बाद विस्मयादिबोधक चिन्ह। जब कोई बात हैरान करने वाली होती है तो वहाँ पर विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग होता है। और सिंपल वाक्य है, साधारण वाक्य है तो पूर्ण विराम का, अंत में पूर्ण विराम। अगला वाक्य है, पिताजी ने कहा अल्पविराम बच्चों। बच्चों के बाद हम थोड़ा सा रुकेंगे, विस्मयादिबोधक चिन्ह। कल हम डायनासोर की फिल्म देखने जाएँगे। साधारण वाक्य है, अंत में पूर्ण विराम और जो बात को कहा जा रहा है उसे हम उद्धरण चिन्ह में रखेंगे। तो बच्चों से पहले उद्धरण चिन्ह का प्रयोग होगा और अंत में पूर्ण विराम के बाद उद्धरण चिन्ह से वाक्य को बंद कर दिया जाएगा। प्रश्न नंबर ग्यारह, आओ लिखें। यहाँ पर आपको एक कहानी दी गई है।
उस कहानी को आपने संवाद के रूप में बदलकर लिखना है। कहानी इस प्रकार है। आम के पेड़ पर तीन तोते बैठे थे। उनके नाम हीरक, भीकू और कीलू थे। तीनों को बहुत भूख लगती है। अचानक हीरक को अनाज से एक भरा ट्रक दिखाई दिया। ट्रक में बहुत सारी बोरियां थी और एक बोरी में बड़ा सा छेद था जिसमें से अनाज गिर रहा था। भीकू ने अपने दोस्तों को इसके बारे में बताया और तीनों वहां पर पहुंच गए जहां अनाज गिरा पड़ा था। अब कीलू ने सलाह दी कि जल्दी जल्दी खा लो वरना कोई आ जाएगा। तीनों दोस्तों ने भर पेट अनाज अनाज खाया। तीनों बहुत खुश थे। तो इस कहानी को हम संवाद के रूप में लिखेंगे। हीरक, मुझे तो बहुत भूख लगी है। भीकू कहता है, मुझे भी, मेरे पेट में तो चूहे कूद रहे हैं। कीलू कहता है, चलो दोस्तों खाने के लिए कुछ ढूंढते हैं। फिर तीनों खाने की तलाश में इधर उधर घूमते हैं। हीरक, वह देखो वहाँ एक अनाज से भरा भरा ट्रक है। भीखू कहता है, उनमें से एक बोरी में बड़ा सा छेद है। अब तीनों दोस्त वहाँ पर पहुँच जाते हैं जहाँ अनाज गिरा हुआ था। अब कीलू कहता है, जल्दी जल्दी अनाज खा लो वरना कोई आ जाएगा। अब तीनों दोस्तों ने भर पेट अनाज खाया और तीनों बहुत खुश हुए। तो बच्चों, आप यह कार्य पेज नंबर 67 पर करेंगे।